A very good morning to all of you. I am Dr Ranjeeta and you all are welcome to StudyIQ. आज के इस लेक्चर में हम लोग रिवाइज कर रहे हैं science को थ्रू एमसीक्यूज, तो ये इसका सेट नंबर 13 है। सो लेट्स स्टार्ट। अगर आपका कोई स्पेसिफिक सवाल है तो आप मुझे इसी ईमेल एड्रेस पर मेल कर सकते हैं। ये मेरा इंस्टाग्राम लिंक है और ये मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको दिया गया है। इस टेलीग्राम चैनल पर आपको मेरे सभी लेक्चर्स की पीडीएफ मिल जाएंगी जिनको आप रिविजन के लिए डाउनलोड करके, अ, रिवाइज कर सकते हैं, राइट। तो इस सेट का पहला सवाल आपके सामने है यहाँ पे स्क्रीन पर। इस सवाल में आपसे पूछा जा रहा है which of the following is not a breed of sheep. कौन सी एक शीप की, एक भेड़ की प्रजाति नहीं है, ये आपसे सवाल पूछा गया है। तो आपके स्क्रीन पर आपको चार ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, बकरवाल, मारवाड़ी, लोही एंड साहिवाल। तो अब आप ये सोचेंगे कि आउट ऑफ द ब्लू कहाँ से क्वेश्चन आया है, तो ये out of the blue question नहीं है। This is the part of NCERT जिसमें कि अलग-अलग कैटल की और शीप की ब्रीड्स के बारे में आपको बताया गया है। तो इस सवाल में आपको ये बताना है कि कौन सी एक शीप की ब्रीड नहीं होती है। तो ये जो सवाल है काफ़ी फैक्चुअल क्वेश्चन ही है, तो इसमें आप कोई लॉजिक तो लगा नहीं सकते, बस आपको ये याद दिमाग में अपने बैठाना पड़ेगा कि कौन सी जो है वो कैटल की ब्रीड्स होती हैं, कौन सी शीप की ब्रीड होती है। तो जो साहिवाल कैटल है ये कौन है, ये एक ब्रीड ऑफ जेबू काउ है। ये जेबू टाइप की काउ है साहिवाल कैटल। तो ये जो साहिवाल है वो शीप की ब्रीड नहीं है। ये सवाल जो है आपको इसलिए दिया गया है और डायरेक्टली इसमें बहुत ज़्यादा कंसेप्ट इन्वॉल्व नहीं है, लेकिन आपको जानना ज़रूरी है क्योंकि हम रिवाइज कर रहे हैं science को और साथ में मैं आपको सेंसिटाइज भी कर रही हूँ कि किस तरीके के सवाल जो है आपके एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं। तो इस तरीके के सवाल भी आपसे पूछे जाते हैं। आ, इस ये जो चार्ट है ये NCERT का चार्ट है। अगेन इसमें आपको बताया गया है कि कौन-कौन सी जो है वो शीप की ब्रीड है। तो इसमें से लोही होती है, लोही, रामपुर बुशार, नाली, बकरवाल, मारवाड़ी एंड पाटनवाड़ी जो है ये इस टाइप की शीप की ब्रीड्स होती हैं। ये कहाँ कहाँ पे मिलती हैं आप ये भी थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं। थोड़े से नाम जैसे मारवाड़ी तो ये गुजरात में मिलती है, तो कुछ कुछ नाम कुछ कुछ कल्चर के साथ आप उसको कोरिलेट करके अपने दिमाग में बैठा सकते हैं कि ये कहाँ कहाँ पे मिल सकती है। साहिवाल है, इसमें से कैटल की ब्रीड है। तो नेक्स्ट सवाल जो है आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है जो UPSC CDS exam 2021 में पूछा गया है। इस exam में आपसे पूछा गया था कि which of the organelles have their own DNA and ribosomes. तो सीधा NCERT का सवाल है अगेन, कौन सी ऑर्गेनेलीज होती है। देखिए हमने जब सेल की बात की थी तो हमने सेल में बात किया था कि सेल जो होती है, सेल का जो स्ट्रक्चर है उसमें न्यूक्लियस और अलग-अलग यहाँ पर ऑर्गेनेलीज आपको मिलते हैं। तो उसमें से पूछा जा रहा है किसके पास अपना खुद का डीएनए होता है और खुद के राइबोसोम्स होते हैं। गोल्गी अपरेटस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, माइटोकॉन्ड्रिया एंड प्लास्टिड्स होता है, लाइसोसोम गोल्गी बॉडी होती है, वैक्यूल्स एंड प्लास्टिड्स होती है। पूरा NCERT का क्वेश्चन मैंने आपको खुद पढ़ाया था ये क्वेश्चन। माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है उसके पास खुद का डीएनए भी होता है, एक्सेप्शन है ये। तो जब भी आप कोई भी चैप्टर पढ़ते हैं, science का चैप्टर, हिस्ट्री का चैप्टर, किसी का भी चैप्टर, तो आपको जो एक्सेप्शन चीजें होती हैं, जो चीजें हो रही थी, भाई एक राजा एक ऐसा काम कर रहा था, एक्सेप्शनल उसने कुछ अलग सा काम कर दिया, भाई सारा का ट्रेंड कुछ और था और एकदम से एक्सेप्शन है, तो वो जो एक्सेप्शनल चीजें होती हैं उनको आपको स्पेशली ध्यान रखना होता है, बिकॉज एग्जामिनर जो है क्वेश्चन हमेशा एक्सेप्शनल चीज़ों में से ज़रूर पूछते हैं, राइट। तो माइटोकॉन्ड्रिया जो होते हैं, अगर हम बात करते हैं, ये सेल का स्ट्रक्चर है, सेल के अंदर न्यूक्लियस है, माइटोकॉन्ड्रियाज है, गोल्गी अपरेटस है, अलग-अलग तरीके की बॉडीज है जिनको हम ऑर्गेनलीज कहते हैं। तो उसमें से अगर हम माइटोकॉन्ड्रिया की बात करते हैं तो माइटोकॉन्ड्रिया इज वेरी इंपॉर्टेंट, जिसको power house of the cell भी बोला जाता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर खुद का डीएनए पैकेज होता है और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर खुद का डीएनए है और खुद का खुद का डीएनए और खुद के राइबोसोम्स है, ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है वेरी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनली, तो इसके बारे में क्योंकि हम ये जब हम फास्ट रेस्पिरेशन करते हैं, जब हम वर्कआउट करते हैं, तो उस टाइम पे जो है माइटोकॉन्ड्रिया की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि वो पावर हमें प्रदान करता है। तो इस वाली एक्सप्लेनेशन से आप पूरा रीड कर सकते हैं माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में। एक चीज़ और, आ, मैंने आपको अपने चैप्टर पढ़ाते वक्त भी आपको बताया था, जब भी कोई ऐसे इंडिविजुअल्स होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा हैवी वर्कआउट कर रहे हैं, रनर्स हैं, फास्ट रनर्स, तो उनका जो है माइटोकॉन्ड्रिया अपने आप नंबर उनका बढ़ जाता है उनके ऑर्गेनलीज में, वो उनकी अडेप्टेशन है। किस लिए? क्योंकि उनकी बॉडी को ज़्यादा पावर चाहिए। जो फास्ट रनर्स हैं, स्विमर्स हैं, उनके माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर हमेशा आपको नॉर्मल एक ह्यूमन बीइंग है जो कि सिटिंग वाला काम करता है उसके माइटोकॉन्ड्रिया के नंबर से ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया को हम पावर हाउस कहते हैं, उसको पावर प्रदान करनी होती है हमारी बॉडी को। ओके, कोरिलेशन मैं आपको बता रही हूँ, इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। थर्ड जो क्वेश्चन है आपके सामने, very good question, Sutter's disease is caused by. एक डिजीज है जिसका नाम है सॉर्टर्स डिजीज, अगेन NCERT से क्वेश्चन लिया है हमने, डिस्कस भी किया था। Sutter's disease is caused by the bacterium, कौन से बैक्टीरिया से सॉर्टर डिजीज होती है? बैसिलस एंथ्रेसिस, प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम तो बैक्टीरिया ही नहीं है, ई कोलाई तो प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम क्या है, ई कोलाई बैक्टीरिया है, साल्मोनेला है बैक्टीरिया, ये तो है नहीं। तो इन तीनों में से किससे कॉज कर रहे हैं? तो अगर आपने सॉर्टर डिजीज के बारे में समझेंगे, इसके नाम से भी आप बता सकते हैं, सॉर्टर डिजीज कौन सी होती थी जिसके अंदर क्या किया जाता था, ये देखिए, ये कॉटन, ये जो एंथ्रेक्स इसमें वायरस होता है, ये सॉर्टर डिजीज में, मतलब ये जो सॉर्टर्स थे ये सॉर्ट करते थे, वूल को निकालते थे, तो वूल को निकालते थे, तो जो ये वूल को निकालते थे तो जो वूल होती थी उसके अंदर क्या होता था, एंथ्रेक्स को सॉर्टर डिजीज का नाम लिया जाता है। तो ये वूल सॉर्टर डिजीज है क्योंकि जो वूल होती थी, जो शीप होती थी, उसके अंदर बैसिलस एंथ्रेसिस होता था, और जब ये लोग इसको सॉर्ट करते थे, अलग-अलग ऊन को निकालते थे लोग, तो इनको वो बैसिलस एंथ्रेसिस जो है बैक्टीरिया है वो उनको इन्फेक्ट कर देता था। इसको एंथ्रेक्स भी कहा जाता है। जो इंडिविजुअल है वो sort wool of infected animals contract the disease. तो इन्फेक्टेड एनिमल से डिजीज आ रही थी, इन्फेक्टेड कौन होता था, इन्फेक्टेड होती थी इनकी शीप या गोट। तो वो किसको इन्फेक्ट कर देती थी, उन लोगों को जो सॉर्ट कर रहे थे, जो उसको चुन के निकाल रहे थे। तो इस डिजीज को एंथ्रैक्स भी बोला जाता है, इस डिजीज को सॉर्टर डिजीज हिस्टोरिकली ऐसे ही नाम दिया गया है। सिम्टम्स क्या क्या होते थे, ब्लिस्टर्स हो जाएंगे स्किन के ऊपर, inhalation, fever, chest pain, short of breath, ये सारे इनके सिम्टम्स आते हैं, राइट।
अगला सवाल जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है वो है अबाउट द गोल्ड ऑर्नामेंट्स। ये सवाल पूछा गया एचसीएस 2021 के एग्जाम में पूछा गया था, अभी जो लेटेस्ट एग्जाम हुआ था, कि कौन सा इसमें से एसिड जो है क्लीनिंग ऑफ गोल्ड ऑर्नामेंट में काम आता है। अगेन एनसीईआरटी का क्वेश्चन, जब हम एनसीईआरटी पढ़ रहे थे तब हमने अलग-अलग एसिड्स के बारे में, मेटल्स के बारे में जब डिस्कस किया था तो हमने डिस्कस किया था कि गोल्ड की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं। तो ये जो है एनसीईआरटी से सवाल है अगेन, तो बताइए इसका आंसर क्या है? नाइट्रिक एसिड इसका आंसर है। क्यों है इसका नाइट्रिक एसिड आंसर? क्योंकि जब हम गोल्ड को क्लीन करते हैं नाइट्रिक एसिड से तो ये रिएक्ट नहीं करेगा नाइट्रिक एसिड के साथ। जो प्रीशियस मेटल है जैसे गोल्ड हो गया और प्लेटिनम हो गया, ये नाइट्रिक एसिड से रिएक्ट नहीं करते, इसीलिए इनको हम क्लीनिंग पर्पस के लिए यूज करते हैं। गोल्ड और प्लेटिनम जो है इनर्ट मेटल्स में आते हैं, they come below the hydrogen और इनकी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में उसके नीचे आते हैं। तो जो गोल्ड है उसको क्लीनिंग करने के लिए नाइट्रिक एसिड का यूज किया जाता है। Again NCERT question. Question number five जो आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है कि cultivation of silk worm to produce silk is known as. Silk के कल्चर को हम क्या कहते हैं? अगेन एनसीईआरटी क्वेश्चन, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। घुमा फिरा के जो है सारे के सारे State PCS, अलग-अलग तरीके के जो एग्जामिन, एग्जामिनिंग एजेंसीज हैं उनका फेवरेट सवाल है। वर्मीकल्चर, एपीकल्चर, सीरीकल्चर, पिसीकल्चर, इसमें से वो लोग सवाल पूछते रहते हैं। तो अभी तो ये तो आपको सबको पता है, ठीक है। ये जो है जो, अ, सिल्क फार्मिंग की कैसे जाती है, जो सिल्क फार्मिंग है, जो सिल्क का जो, जो पेड़ है मलबरी का, उसके ऊपर सिल्क वॉर्म को लगाया जाता है और उसके पत्तों के ऊपर वो फीड करता है, उसको हम एक्सट्रैक्ट करते हैं, उसको अलग करते हैं। ये जो चैप्टर था चैप्टर क्लास सिक्स का और क्लास सेवन का, जिसमें हम फाइबर के बारे में पढ़ रहे थे, उसमें मैंने आपको बहुत डिटेल में बताया था सिल्क वॉर्म जो है उसका लाइफ साइकिल कैसे होता है, उससे सिल्क निकालने के लिए हम डिटेल प्रोसेस जो है वो भी हमने बताया था। तो जो सिल्क वॉर्म है, Bombyx mori, caterpillar of the domestic silk moth, is most widely used for silkworm. Today China and India are the two main producer of silk. फिर इसका एक, अ, कंटिन्यूएशन में क्वेश्चन हो सकता है कौन सी टाइप का हमारे पास सिल्क होता है, इसको भी हम डिस्कस करेंगे अपनी क्वेश्चन आंसर सीरीज में ही डिस्कस करेंगे। तो सिल्क वॉर्म का कल्चर होता है। अब सिल्क वॉर्म को तो हम जानते हैं कल्चर को, अब आप ये देख लीजिए, ये वाले डायग्राम से आप पढ़ लीजिए कि भाई जब ये पत्तों के ऊपर फीड करता है तो ये इस स्टेज में आ जाएगा। The pupa inside the cocoon are killed by putting the cocoons in hot water में, ये वाली जो स्टेज है इससे हम इसको हॉट वाटर में डाल देते हैं। फिर क्या होता है, इसको निकाल के थ्रेड को अलग-अलग तरीके से यार्न बना लिया जाएगा। हम बात कर रहे हैं जो फिश फार्मिंग है उसको कहा जाएगा पिसीकल्चर, फिश फार्मिंग को कहा जाएगा एपीकल्चर, हनी बी को कहा जाएगा, और वर्मी जो वॉर्म्स जो हम अर्थ वॉर्म्स को प्रोड्यूस करते हैं उसको वर्मी कल्चर कहा जाता है। तो वर्मी कल्चर किस लिए हम यूज कर रहे हैं, उसकी कंपोस्ट बनाने के लिए हम यूज कर रहे हैं as in replacement to the traditional fertiliser, उसकी जगह पर हम वर्मी कंपोस्ट को यूज करते हैं। एपीकल्चर क्या है, हनी बीज को हम प्रोड्यूस करते हैं किस लिए, उनके हनी के लिए या उनके वैक्स के लिए, ठीक है, मोस्टली उनके हनी के लिए, तो उसको एपीकल्चर कहा जाता है। पिसीकल्चर मतलब हम फिशेस को ग्रो कर रहे हैं। तो आपको ये सारे कल्चर्स के बारे में भी पता होना चाहिए, इसलिए भी पता होना चाहिए क्योंकि एनसीईआरटी में भी हमने डिस्कस किया था।
अगला सवाल जो है आपकी स्क्रीन पर आपको आ, मिलेगा, वो UPSC द्वारा CAPF exam 2021 में पूछा गया है। कौन सा जो मेटल है produces hydrogen with cold water. Again NCERT, पूरा NCERT का क्वेश्चन है, क्लास एट नाइन या टेन की NCERT का क्वेश्चन। इसमें पूछा गया है कि कौन सा ऐसा मेटल है जो हाइड्रोजन प्रोड्यूस करता है कोल्ड वाटर के साथ। मैंने आपको अपनी NCERT सीरीज में भी पढ़ाया है, क्योंकि जो भी इंपॉर्टेंट मेटल्स थे उनकी रिएक्शन क्या है, कैसे वो हाइड्रोजन प्रोड्यूस कर रहे हैं मेटल के साथ रिएक्ट करके क्या प्रोड्यूस हो रहा है, ये हमने बात किया था। तो सोडियम के बारे में मैंने आपको बताया था, सोडियम का रिएक्शन भी मैंने आपको समझाया था। सोडियम जब वाटर के साथ रिएक्ट करेगा तो NaOH plus hydrogen gas release करता है। तो सोडियम जो मेटल है ये बिलोंग करता है ग्रुप वन से, और इसको जब हम रिएक्ट करते हैं वाटर से तो ये give a solution of sodium hydroxide बनाएगा और हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है और लार्ज अमाउंट ऑफ हीट भी रिलीज होती है। तो ये एक तरीके की एक्सोथर्मिक रिएक्शन थी। NCERT से सवाल पूछा गया था, केमिस्ट्री टॉपिक है, राइट। तो हमने ये सवाल को NCERT सीरीज में पढ़ा था। उसी टॉपिक को जाके क्लास नाइन NCERT सीरीज को आप इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट केमिकल रिएक्शंस के बारे में समझ सकते हैं, क्योंकि उससे कभी-कभी एग्जाम आता है। नेक्स्ट सवाल जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है वो स्टेटमेंट है, आपको दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। एक है cool air blowing from land towards sea during the day is called sea breeze. Cool air blowing from sea towards the land during the night is called land breeze. अब है तो ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन, science इन्वॉल्व है इसके अंदर। जब भी आप किसी, देखो लैंड और वाटर के केस में अगर हम बात करते हैं, क्योंकि वाटर मोबाइल है, वाटर एक जगह पे टिका नहीं रहेगा, तो वाटर को गर्म करना या ठंडा करना मुश्किल होता है as compare to land. Land जल्दी गर्म हो जाती है और जल्दी ही ठंडी हो जाएगी, कोल्ड भी हॉट भी। वाटर धीरे गर्म होगा और धीरे ही ठंडा होता है। तो अब आप देख लीजिए, जब भी कोई जगह गर्म हो जाएगी, हॉट हो जाएगी, तो उसके ऊपर वाली एयर जो है वो उड़ जाएगी ऊपर जाके, राइट। और यहाँ पे क्या क्रिएट हो जाएगा, लो प्रेशर। यहाँ पे अगर ज़्यादा गर्म है इस, इस एरिया से, तो यहाँ पे लो प्रेशर क्रिएट होगा as compare to this high pressure. यही हो रहा है, इसी कंसेप्ट को आपको समझना था। अगर दिन का वक्त है तो लैंड ज़्यादा गर्म हो जाएगी, तो लैंड के ऊपर वाली एयर ऊपर उठ जाएगी, तो सी से जो है हवा चलना शुरू हो जाएगी टुवर्ड्स लैंड। रात को क्या होगा, लैंड ज़्यादा ठंडी हो जाएगी और सी अभी भी गर्म है, तो सी के ऊपर लो प्रेशर है, तो फिर लैंड से सी की तरफ ब्रीज आना शुरू हो जाएगी। उसी को लैंड ब्रीज और सी ब्रीज कहते हैं। This was a conceptual question, उल्टा दिया हुआ है स्टेटमेंट। लैंड ब्रीज और सी ब्रीज क्या होती है, you can totally read from this slide. Concept क्या इन्वॉल्व है ये मैंने आपको समझा दिया। कंसेप्ट वही इन्वॉल्व होता है जब भी कोई जगह गर्म हो जाएगी ज़्यादा, दिन के टाइम पे क्या हो रहा है, गर्म हो गया तो ऊपर उठ जाएगी सारी एयर यहाँ से, जैसे एयर ऊपर उठ जाएगी यहाँ पे लो प्रेशर, तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ एयर जाएगी। रात को क्या होगा, ये एकदम से ठंडी हो जाएगी, यहाँ पे गर्म है तो यहाँ पे एयर ऊपर उठ जाएगी, तो यहाँ पे लो प्रेशर क्रिएट हो जाएगा, तो लैंड से इधर। So this is the small concept involve.
अगला सवाल जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है उसमें आपसे पूछा जा रहा है कि the blood glucose level is commonly expressed as, किस फॉर्म में हम ब्लड ग्लूकोज लेवल को एक्सप्रेस करते हैं। UPPCS 2021 में पूछा गया था ये सवाल, बिल्कुल लेटेस्ट क्वेश्चन है, कैसे हम इसको एक्सप्रेस करते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है आपके कॉमन सेंस का क्वेश्चन भी है, जब भी आप अपनी ब्लड रिपोर्ट देख रहे हैं तब भी, और केमिस्ट्री वाले टॉपिक्स में NCERT में भी हमने पढ़ा है इस क्वेश्चन को। दो तरीके से हम एक्सप्रेस कर सकते हैं, ये तो आपको पता है मिलीग्राम पर डेसीलीटर में हम इसको एक्सप्रेस कर रहे हैं, लेकिन दो तरीके के टू डिफरेंट वेज में हम ब्लड को ग्लूकोज लेवल को बता सकते हैं। पहला मेथड होता है मोलर कंसंट्रेशन मेथड, जिसमें मिली मोल पर लीटर बताते हैं। दूसरा होता है मिलीग्राम डेसीलीटर, जिसमें मास कंसंट्रेशन को बताया जाता है। एक में मोलर कंसंट्रेशन को बताया जाता है, एक में मास कंसंट्रेशन को बताया जाता है। मास कंसंट्रेशन क्या बताती है कि कितना ratio of weight to volume, कितना वेट है ग्लूकोज का वन डेसीलीटर ऑफ ब्लड में, कितना मिलीग्राम ग्लूकोज प्रेजेंट है, मतलब वेट टू वॉल्यूम रेशियो इसमें आपको बताया गया है मिलीग्राम पर डेसीलीटर। ये इसका, ये जो है इसका यूनिट है एक्सप्रेस करने का, राइट। इजी क्वेश्चन, थोड़ा सा कॉमन सेंस इन्वॉल्व था। नाइन्थ क्वेश्चन जो है इस सेट का आपके सामने है, which of the following are correctly match. कौन कौन से करेक्टली मैच हैं इसमें? विनेगर को एसिटिक एसिड कहते हैं, कर्ड में लैक्टिक एसिड है, आंट्स जो चींटी होती है उसके काटने पर फॉर्मिक एसिड रिलीज होता है, लाइम वाटर के अंदर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। मतलब इस तरीके से ये कौन कौन से करेक्टली मैच है। बहुत आसान, देखो कर्ड को तो आप बता ही सकते हो, लैक्टिक एसिड कितनी बार हम बात करते हैं, एंड स्टिंग में फॉर्मिक एसिड होता है, ये भी आपको पता है। दो और तीन तो सही है, लेकिन कंफ्यूजन यहाँ पे ही होगा। तो विनेगर में एसिटिक एसिड सारे NCERT से लिए गए हैं, तो NCERT का क्वेश्चन है, चारों ठीक है इसके अंदर। ओके, तो NCERT का ही ये चार्ट है, इसमें से आप रिवाइज कर लीजिए कौन कौन से एसिड कहाँ कहाँ पे मिल रहे हैं हमको। एसिटिक एसिड हमें विनेगर में मिलता है, फॉर्मिक एसिड एंट स्ट्रिंग में मिल रहा है, सिट्रिक एसिड सिट्रस फ्रूट में, लैक्टिक एसिड कर्ड में, ऑक्सैलिक एसिड स्पिनच में, एस्कॉर्बिक एसिड आंवला में, टार्ट्रिक एसिड टैमरिंड में, मतलब इमली के अंदर। All the acids mention above occur in nature. Name of base calcium hydroxide found in lime water. ये सारा जो है NCERT का चार्ट था, इस वाले चार्ट को आपको रट लेना है, बिल्कुल रट्टे मारने हैं। NCERT में जब भी आप पढ़ते हो कोई भी स्पेशल टेबल्स में जो बना के दिया हुआ है कंटेंट आपको, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट कंटेंट होता है हमेशा। लास्ट सवाल जो है इस सेट का आपको सामने दिख रहा है, वो UPSC में पूछा गया सवाल है 2021 में, लेटेस्ट UPSC में पूछा गया, ओके, सिविल सर्विसेज एग्जाम उसके, उसका सवाल है। With reference to recent developments regarding recombinant vector vaccine, consider the following. Recombinant vector vaccine की बात हो रही है जो लेटेस्ट थी न्यूज में।
उसके बारे में ये स्टेटमेंट देखिए, genetic engineering is applied in development of these vaccine. ये तो ठीक है, जेनेटिक इंजीनियरिंग तो करी गई है। Bacteria and viruses are use as a vector, यही स्टेटमेंट ने आपको कंफ्यूज किया होगा कि भाई क्या बैक्टीरियाज को भी हम यूज करते हैं रिकॉम्बिनेंट वेक्टर वैक्सीन के अंदर। तो पहले आपको, सबसे पहले आपको ये याद रखना पड़ेगा, ओके पहले तो आप ये बताइए कि इसका सही जवाब क्या होगा। दोनों स्टेटमेंट सही हैं। फिर आपको ये याद करना होगा, जब मैंने आपको वैक्सीन वाला टॉपिक पढ़ाया था तो हमारे पास दो तरीके की वैक्सीन होती है, मैंने आपको बताया था, अटेन्यूएटेड वैक्सीन होती है and recombinant vector. There are two main types of live viral vaccines, attenuated and recombinant. पहले तो सबसे पहले ये समझने से पहले आप ये समझिए वैक्सीन कितने तरीके की होती हैं। देखो इसको मत पढ़िए अभी चार्ट को। वैक्सीन जो होती है दो तरीके की होती हैं, एक होती है लाइव अटेन्यूएटेड होती हैं और एक होती हैं दूसरी जो, जो जिसके अंदर हम बैक्टीरिया का वो वायरस का प्रोटीन यूज करते हैं। लाइव वायरल और बैक्टीरियल वेक्टर दो तरीके की हो सकती है। तो अब जब दो तरीके की वैक्सीन की बात कर रहे हैं, अटेन्यूएटेड और recombinant vector, most live virus vaccine जो होती हैं ये होती हैं अटेन्यूएटेड। अटेन्यूएटेड मतलब उनका जो वायरस है उसको हमने उसके वरुलेंस को, मतलब ये मान लीजिए एक वायरस था, उसकी हमने पिटाई कर करके उसको कमज़ोर बना दिया और वो कमज़ोर वायरस जो है भेजा जाएगा हमारी बॉडी के अंदर। अब वो कमज़ोर वायरस हमें ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा, थोड़ा सा नुकसान करेगा, फीवर वगैरह। तो लाइव अटेन्यूएटेड वैक्सीन में अटेन्यूएटेड वैक्सीन होती है, दूसरी होती है रिकॉम्बिनेंट वेक्टर्ड। रिकॉम्बिनेंट वेक्टर्ड में हम क्या करते हैं, उस वायरस की अगर बात कर रहे हैं तो उसका जो है डीएनए निकाल के उसका जो बाहर का प्रोटीन प्रोटीन है ना वो यूज़ करते हैं। देखिए अब ये वाला देखिए, वायरल वेक्टर वैक्सीन्स में मैकेनिज्म क्या होता है। एक वायरस है, ये पैथोजन वायरस है जिसके अगेंस्ट हमको बनानी है वैक्सीन, तो इसका ये प्रोटीन पार्ट है, इसका ये अंदर वाला जेनेटिक पार्ट है। तो जो इसका जेनेटिक मटीरियल है उसको जीन को हमने कोड किया, कोई एक ऐसा वायरस लिया हमने जैसे एडिनो वायरस जो हमको कम हार्म पहुंचाता है, उसके अंदर हमने क्या किया, used as a Trojan horse delivering agent into code into cell, उसको हमने यूज किया तो उसका जो वायरल जो प्रोटीन था वो मल्टीप्लाई हो गया, सेल प्रोड्यूस वायरल प्रोटीन, उसका वायरल प्रोटीन मल्टीप्लाई हो गया, उसको हमने जब हम बॉडी के अंदर मल्टीप्लाई हो रहा है तो उसके अगेंस्ट हमारी एंटीबॉडीज प्रोड्यूस हो जाती हैं, राइट। जो वायरल का प्रोटीन है ना वायरस का, उसको हम एंटीजन की तरह इसमें यूज़ करते हैं। इस वायरस में से इसका प्रोटीन निकाल के इसके साथ मिला के इसको हम दे देते हैं, ये हमारी बॉडी में मल्टीप्लाई होता है, इसीलिए ये रिकॉम्बिनेंट है। इसको हम यूज़ क्यों करते हैं, ये सारा कुछ कहानी यहाँ पे लिखी हुई है, इसलिए हम उसको यूज़ करते हैं कि हो सकता है पूरा वायरस हमने दे दिया। लाइव अटेन्यूएटेड वैक्सीन का सबसे बड़ा ड्रॉबैक क्या था, अगर हम पूरा वायरस दे देते थे तो मान लीजिए कोई इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पेशेंट है तो उसके ऊपर वो फुल अटैक कर देगा और वो उसको डिजीज भी कर सकता है। तो इसलिए हमने क्या तरीका निकाला, रिकॉम्बिनेंट वेक्टर निकाला, मतलब उस वायरस का प्रोटीन को यूज़ करेंगे किसी और वायरस के लिए, जिसको हम वेक्टर की तरह यूज़ करेंगे, उसको इंट्रोड्यूस किया जाएगा बॉडी में। फिर जो है वो वायरस जो जिसको दूसरा वेक्टर की तरह जो यूज़ हुआ है वायरस, वो जो अपनी डिजीज़ करता है हल्की फुल्की जुकाम जैसी, वो करेगा। लेकिन जो प्रोटीन था वो उस वायरस का था, फॉर एग्जाम्पल कोरोना वायरस का, तो प्रोटीन उसका मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हमारी बॉडी में जो एंटीबॉडीज़ बनेंगी वो उस पूरे के अगेंस्ट बनेंगी। तो जब भी अगर मान लीजिए कोरोना वायरस आ जाता है तो हमारी बॉडी की एंटीबॉडीज़ उसके अगेंस्ट में काम करेंगी। तो अटेन्यूएटेड और रिकम्बिनेंट वेक्टर में ये डिफरेंस होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। इतने तरीके के वैक्सीन हम बना सकते हैं जिसके अंदर पूरा इनएक्टिवेटेड वायरस यूज़ किया, जिसमें लाइव अटेन्यूएटेड किया, थोड़ा कमज़ोर बना दिया, रिकम्बिनेंट वेक्टर किया जिसमें हमने उसका प्रोटीन ही ले लिया सिर्फ, रिकम्बिनेंट बैक्टीरियल वेक्टर बैक्टीरिया को भी यूज़ कर सकते हैं, वायरस लाइक पार्टिकल्स को भी यूज़ कर सकते हैं, ये तरह तरह की चीज़ों को हम यूज़ कर सकते हैं। So that was it. I hope आपको ये लास्ट सवाल जो है थोड़ा समझ में आया होगा कि क्या डिफरेंस है लाइव अटेन्यूएटेड में और वेक्टर वाली वैक्सीन के अंदर। So this was it. I hope आपको सवाल सॉल्व करके uh, काफ़ी मज़ा आया होगा और आपकी बहुत सारी लर्निंग हुई होगी। So thank you so much, पढ़ते रहिए and best of luck for your preparation.